अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग सब? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे और आप लोगों की दुआओं से माशाल्लाह मैं भी अच्छी हूँ। तो जी आज है diwali और मैं आ गई थी सुबह ही सुबह नीचे। सुबह मतलब नौ सवा नौ का टाइम हो रहा है, तो यहाँ पर भैया बल्कि अभी खिड़की दरवाज़े <laughs> खोल ही रहे हैं। तो बस मैं यहाँ पर आ गई थी क्योंकि मुझे आप लोगों को कुछ खास दिखाना था। मुझे आप लोगों को अपनी diwali दिखानी थी कि हम लोगों के यहाँ diwali किस तरह से मनती है, किस तरह से सेलिब्रेट होती है। तो diwali एक बहुत बड़ा त्यौहार होता है इंडिया में, तो जो लोग बाहर के हैं उन्हें मैं बता रही हूँ, बहुत धूमधाम से मनाया जाता है। तो बस हमारे यहाँ की धूम जो है वो मैं आपको सब कुछ दिखाऊंगी, पूरा सासनी दिखाऊंगी, सासनी के बाज़ार, सासनी की मिठाइयाँ, सब कुछ दिखाऊंगी। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं, ये जो आपको सामने नज़र आ रहे हैं ये हैं diwali के गिफ्ट। ये पापा ने मंगाए हैं अपने workers के लिए। हमारे यहाँ का रिचुअल ये होता है कि जो मालिक होते हैं और जो उनके वर्कर होते हैं वो उन्हें diwali का कुछ तोहफ़ा देते हैं। तो ये है वो तोहफ़ा, खोल के अभी मैं आपको डिटेल में दिखाती हूँ।
कौन है?
तो मैं आ गई हूँ पापा जी की शॉप में और जैसे मैंने आप लोगों को बोला था कि मैं दिखाऊंगी कि पापा जी diwali पे सब लोगों को क्या गिफ्ट दे रहे हैं, तो मैंने यहाँ पर खोल लिया है। एक्चुअली हम लोगों ने वीडियो पहले से स्टार्ट कर दिया था और मैं काफ़ी कुछ बोल चुकी हूँ, तब पता चला कि कैमरा ही ऑन नहीं था। <laughs> ये भैया की गलती है। भैया मुझे ना कमेंट आ रहे थे कि अभी जो हम स्कूल गए थे कि आपकी वीडियो कौन बना रहा है, कोई जानने वाला है, तो मेरे बताने से पहले खुद बता देते हैं सब लोग, अरे इनके छोटे देवर है।
सॉरी।
<laughs> सबको सब जानते हैं।
अच्छा इतना पता चल गया।
अरे कल पता क्या हुआ, चलो मैं जल्दी से बता भी देती हूँ। कल हम मार्केट में से आ रहे हैं ना, तो कल आपके भैया का मूड काफ़ी ठीक था, तो वो मैंने कहा मार्केट का बनाओ, इतना अच्छा सब कुछ लग रहा है। तो उन्होंने जैसे कैमरा खोला ना बनाने लगे, तो दुकान वाले कह रहे कह रहे कि अरे ये यूट्यूब वाले हैं, यूट्यूब वाले ये यूट्यूब पे डालते हैं कि गुड्डू भैया की बहू है ना यूट्यूब वाले। मैंने कहा देखा तुम्हारी बीवी को सब लोग पहचानने लगे, कह रहे हाँ।
जानते हैं।
खैर बहरहाल कट टू the topic. ये पापा जी ने गिफ्ट्स मंगाए। पापा हर साल अपने workers के लिए मंगाते हैं, workers जो पापा जी के साथ काम करते हैं उन लोगों के लिए। यहाँ कम लोग होते हैं, कितने लोगों का आ, काम जाता है, तो उनके लिए गिफ्ट्स हैं। ये अभी आधे हैं, आधे नीचे शॉप में रखे हुए हैं। उसके अलावा मैं आपको बता दूं, इसके साथ साथ एक एक मिठाई का डब्बा जाएगा जो कि शाम को आएगा। अभी सुबह हो रही है, सुबह यहाँ की घड़ी का है,
घड़ी का तो पता नहीं, फ़ोन में दिखा देता हूँ।
हाँ दिखा, बिल्कुल सुबह हो रही है। मैंने सिर्फ घर की धुलाइयाँ करी और मैं जल्दी से बनाने आ गई।
टाइम नौ छत्तीस हो रही है।
अच्छा, तो ये एक कार्टून अभी ये नीचे भैया की शॉप में रखा, भैया की शॉप खुली नहीं है, भैया हमेशा लेट खुलते हैं, भैया देखेंगे तो गुस्सा हो जाएगा।
खुल गई खुल गई खुल गई।
खुल गई है? अच्छा चलो इन लोगों को इतना दिखाने से अंदाजा तो हो ही जाएगा ना कि क्या दिया है।
पर हाँ ये है।
चलो आप पास आओ। <laughs> ये इस तरह के ये कंटेनर हैं, मुझे बड़े क्यूट लग रहे हैं। <laughs> पापा जी हम भी आपके वर्कर समझ के हमें दे दो, बहुत ये तो अच्छा लग रहा है, एक इसमें से पार करना पड़ेगा।
अच्छे भी है। भैया लेके आए थे परवेश भैया। <laughs>
<laughs> पार भी पापा से कहेंगे पापा जी हमें भी दो diwali गिफ्ट, बहुत ही अच्छा है। और इसकी मतलब बहुत पुख्ता और वैसा वाला है, बढ़िया वाला है, ऐसा नहीं है हल्का सा झुल्लू मुल्लू सा।
हम्म अच्छा है। दो सौ से ऊपर का है।
अच्छा अच्छा, आपने रेट भी बता दिया हमारे व्यूवर्स को कि किसकी वीडियो बना रहे हो, मेरे हाथों की, मेरे मुंह की या इसकी?
रेट पता सब इस दोनों की बना रहा हूँ, तुम दोनों की।
मैं दिख रही हूँ? बहुत पास से मत दिखाओ, मैं बहुत मोटी दिखूंगी, थोड़ा दूर से दिखा।
हाँ। नहीं ऐसा
तो बस ये इस तरह से इसका लॉक है और ये काफ़ी अच्छा है। इसकी क्वांटिटी कितनी होगी? इसके अंदर कम से कम तीन चार किलो का सामान आ जाएगा। नहीं तो पाँच किलो।
ज़्यादा आएगा जा पाँच किलो का ही पाँच किलो का आता है।
हाँ हाँ ये पाँच किलो का है या या ये अंदर गहराई दिखा दीजिए आप इनकी। हाँ तो ये पाँच किलो ही है या। ये बहुत ही ज़्यादा क्यूट और खूबसूरत लग रहे हैं। इनके साथ एक मिठाई का डब्बा शाम को आ जाएगा और फिर ये जाएंगे पापा जी के तो workers के पास। तो चार यहाँ है, नीचे कितने? तो यहाँ पर अभी ये चार है, बाकी के नीचे रखे जैसे मैंने आप लोगों को पहले बता दिया है। तो ये मैंने ऊपर मंगवा ली थी, मैंने कहा भैया मुझे भी शूट करनी है, अब वो लोग इतना सारा तो उठा के ला नहीं सकते ना। तो आप लोग को एक आइडिया हो जाएगा कि ये, और इसके साथ एक मिठाई का डब्बा, आधा किलो का, एक किलो का, अच्छा अच्छा आधा किलो का मिठाई का डब्बा।
आधा किलो का।
ओके, मैंने आपको सारी डिटेलिंग बता दिया। तो कैसे लग रहा है मुझे ज़रूर बताना। और मुझे पता है काफ़ी सारे लोग ये कमेंट करेंगे कि अरे आप लोग diwali मनाते हो, आप लोग ये करते हो। भाई हम बहुत खुशी से मनाते हैं हर चीज़ और सबकी खुशियों में शामिल होना एक बहुत अच्छी बात है। हम लोग तो इसी तरह से करते हैं, ईद भी सब मिल बांट के मनाते हैं और diwali भी सब मिल बांट के मनाते हैं। और पापा जी के सारे वर्कर, जैसे मैं आप लोगों को ऑलरेडी बचा बता चुकी हूँ कि हम लोगों की जो कम्युनिटी है नॉन मुस्लिम है, तो वर्कर भी सारे नॉन मुस्लिम हैं, एक आध मुस्लिम भी हैं, लेकिन बट फिर भी उनको भी जाएगा क्योंकि ये उनका हक है, तो हक तो देना होता है। क्यों रेहान भैया?
बिल्कुल सही बात है भाई।
बेसिक है। <laughs> सो या that's it for today. और वीडियो अभी एंड नहीं करी, वीडियो अभी आगे चलता रहेगा। मैं आप लोगों को बस ये सब दिखा रही थी। चलो अब ऊपर चल के काम करते हैं। मैं तो माँ हूँ। अरे मैंने वो तो लिया नहीं, फोटो तो लिया नहीं। ओ कहाँ गया वो? अरे थंबनेल के लिए फोटो भी तो चाहिए होता है, मैं भूल गई।
पीछे रख दिए मैंने।
चलो मैं देखती हूँ मैं क्या कर सकती हूँ, मैं देखती हूँ। कई बार भूल जाते हैं ना, अभी सुबह सुबह का टाइम है, पता है मैंने इतना सारा काम कर लिया है और मैं थक गई हूँ। अच्छा हाँ उठा दो, आपकी बड़ी मेहरबानी होगी।
फ़ोटो चाहिए है।
हाँ फ़ोटो चाहिए होगा, मैं फ़ोटो ले लेती हूँ। आप लोगों ने वो के जी एफ टू देखी है? के जी एफ टू में ही है ना अधीरा की तलवार।
अच्छा ये तो
<laughs> वो कितनी वैसी होती है डरावनी, और उससे वो नीचे गिर जाते हैं, लोग डरते हैं। तो ये पापा जी की, एक मिनट शोर कम करना जरा, ये पापा जी की कैंची भी मुझे किसी अधीरा की तलवार से कम नहीं लग रही, इतनी भारी है। और रेहान भैया बता रहे हैं ये एक किलो नहीं है रेहान भैया, ज़्यादा ज़्यादा, हाँ वज़न के मामले में बहुत।
हाँ ज़्यादा और ये ओरिजिनल जो उसको कहते हैं ना नहीं नहीं मैं नहीं बोला।
आप बोलो। <laughs> अच्छा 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 अच्छा, हाँ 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 जी हाँ जी, क्या?
वो कमानी जो होती है ओरिजिनल उसकी कमानी की है।
अच्छा अच्छा अच्छा, ब्रांड बता रहे हो आप। अरे ब्रांड तो बात की बात है, हमारे जैसा बंदा, वो अल्लाह, इतने हमारी कलाइयाँ मुड़ जाएं, इतनी भारी तलवार तलवार ही निकल रहा है उसे कैंची देख के। तो मैंने कहा चलो आप लोगों को दिखा दो। और पापा को अपनी कैंची पता बहुत प्यारी है, तो मतलब जैसे यहाँ से आवाज़ भी जाती है ना, तो कई बार मैंने सुना है मेरी कैंची कहाँ चली।
आगे देते नहीं किसी को।
<laughs> हाँ मेरी कैंची किसने ले ली, मेरी कैंची किसने ले ली।
कोई छू नहीं सकता यहाँ को।
तो लेकिन हमें पापा ने कभी कुछ नहीं कहा, हमें कभी कुछ काम होता है तो हम इसे ले जाते हैं, हमसे तो कभी कुछ नहीं कहते, हमारे पापा बहुत प्यारे। <laughs> चलो तो बस अधीरा की तलवार रख दो जहाँ से उठाई है। <laughs> थैंक यू रेहान भैया। और आयरा क्या कर रही हैं? आयरा का फैशन शो चल रहा है, दिखाओ कौन सा फैशन किया है आज, क्या बनी हुई हो?
पीछे ओहो प्रिंसेस बनी हुई है। आज तुमने बाल खोले हुए हैं। ओके आप आयरा के हेयर स्टाइल से हमेशा अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आयरा ने आज क्या किया। आज आयरा के बाल आ, मतलब हाफ़ बंधे हुए हैं हाफ़ खुले हुए हैं। <laughs> चलो बाय कर दो। अब तुम्हें नाश्ता पानी नहीं करना? चलो भैया मैं तो नाश्ता बनाऊँ।
मेरा फ़ोटो ले लो।
अरे भाभी तो इसके सामने आओगी ये ढक जाएँगे।
<laughs> ये बोल रहे हैं ये ये मैं इसके सामने आऊँगी तो मैं ये ढक जाएँगे मैं इतनी मोटी हूँ इतनी मोटी।
और इससे भी ज़्यादा मोटी हो तुम ये।
देख लो। उस दिन तो कह रहे थे उस दिन पता यहाँ पर हम जा रहे थे तो 120 किलो के है वो अंकल कितने के? जो स्कूटी पे बैठे जा रहे एक सौ साठ के जी के।
एक सौ एक सौ साठ के है।
तो मैं मैं हमेशा सबसे पूछती रहती हूँ कि मैं ज़्यादा मोटी है ये ज़्यादा मोटे तो मैं रेहान भैया से पूछी रेहान भैया ये अंकल ज़्यादा मोटे हैं या मैं? तो भैया ने बोला कि उसमें से मैं दो बनूँगी।
हाँ बिल्कुल।
आज मैं इतनी मोटी हो गई। ये देवरों का कोई वो नहीं होता ये हमेशा भाभियों को छेड़ते रहते हैं।
डाइट पे हो ना।
हाँ?
डाइट
डाइट भी चल रही है। धोखे पे चल रही हो डाइट पे नहीं। चलो खैर ठीक है। बहुत बहुत शुक्रिया। अब हम चल रहे हैं कुछ पकाएँगे कुछ खाएँगे। आज त्यौहार है एक त्यौहार होता है एक अलग सी वाइब्स आती है ना। शादियाँ हो त्यौहार हो वाइब्स। ध्यान में पता है वाइब्स क्या होता है?
वाइफ्स
हाँ। वाइफ नहीं बोल रही। ध्यान में कह रहे वाइफ। बिल्ली को ख्वाब में छीछड़े ही नज़र आते नाश्ता एक्चुअली आयरा को बहुत ज़्यादा भूख लग रही थी।
तो बस अब मैं बना रही थी
आयरा ना अपने पापा की तरह है, वो जल्दी ही उठ जाती है, चाहे उसकी छुट्टी हो। तो कल मैंने परांठे बनाए थे, आप लोग को बताया भी था तो बस वो फिलिंग रखी हुई थी तो मैंने इसके लिए परांठा बना दिया। चार हिस्से थे, एक हिस्सा मैंने अपने लिए रख लिया, क्योंकि मुझे अभी बहुत सारे काम है। हालाँकि मैंने घर की सारी धुलाइयाँ उलाइयाँ सब कर दी हैं, पूरा घर चकाचक चमक रहा है। आप लोगों को वो चप्पलें दिख रही होंगी। चप्पलें मतलब मैं इस तरह से धो के लगा देती हूँ, पानी भी सूख जाता है और ठीक भी रहता है। लेकिन अभी आप लोगों को थोड़ा सा हौश पौश नज़र आ रहा होगा, वो सब बाद में सेट होगा, पहले मैंने धुलाइयाँ कर ली। तो बस उसके बाद फिर मैंने अपना नाश्ता बनाया और आज बहुत दिनों बाद कुछ मैंने मतलब हल्का फुल्का खाया है, वरना तो कुछ ना कुछ हैवी हुआ जा रहा था। और आपको एक और बात बताऊँ, डाइट को अब थोड़ा सा मैं साइड में रख भी रही हूँ क्योंकि आ गई हैं सर्दियाँ और सर्दियों में ही तो हर चीज़ को खाने के मज़े होते हैं, है ना। हर चीज़ अच्छी लगती है, चाय पीना अच्छा लगता है, परांठे अच्छे लगते हैं, गोभी के, आलू के। तो मैं थोड़ा सा सर्दियों को भी इंजॉय करने वाली हूँ। देखते हैं कैसे जाएँगी। और आप लोग अपने दिमाग से बिल्कुल निकाल दें कि मैं डाइटिंग पे हूँ, मैं डाइटिंग तोड़ रही <laughs> मतलब अपने मुंह से आज बोल रही हूँ, तोड़ तो पता नहीं काफ़ी दिनों से रही हूँ, लेकिन फ़िलहाल आज कुछ खा लेते हैं हल्का फुल्का, बीच में ऐसे करते रहेंगे हम। तो भाई चलिए आज आपको दिखाते हैं अपना सासनी, अपने सासनी की धूम, कितनी रौनकें हैं बाज़ार में। यहाँ पर है रंग बिरंगी चूड़ियाँ और ये सारा शूट करने के लिए मैंने भैया को बोल दिया था, छोटे वाले भैया को मैंने कहा आप शूट कर लेना, आप जब मिठाई लेने जाओ तो सब शूट करके लाना। तो भैया ने कहा ठीक है। तो बस यहाँ पर इस तरह से ये हमारी गली ही थी जो अभी आपने देखी। अब ये गली से बाहर निकल के राइट हैंड साइड में ये पूरा इस तरह से बाज़ार है, मतलब पूरा सासनी जो है ना ये एक तरह से बाज़ार के लिए ही फेमस है। मैंने आप लोगों को कई बार ये बात बताई भी थी कि आसपास के जो भी गांव के लोग हैं, इसके आसपास सब गांव ही हैं, तो सब लोग यहीं पर शॉपिंग करने आते हैं। तो ये एक छोटा सा कस्बा है। अच्छा, काफ़ी लोग मुझे कमेंट करते हैं कि आप सासनी को गांव क्यों कहते हो? तो सासनी को गांव, ओहो हमारे बाबूजी, ओ my God, <laughs> golden shirt में आपने जिसे देखा वो तो हमारे ही बाबूजी थे। <laughs> तो हाँ, मैं ये बता रही थी कि लोग ये कहते हैं कि आप सासनी को गांव क्यों कहते हो, यहाँ पर तो सारे पक्के मकान बने हैं, आपके आसपास का एरिया भी इतना अच्छा है। तो सासनी को गांव इसलिए कहा जाता है क्योंकि एक तो इसके आसपास सब गांव हैं फर्स्ट, और सेकंड चीज़ की आ, मतलब ये चीज़ कहनी नहीं चाहिए, लेकिन चलो अब आप लोगों को बता देती हूँ कि जैसे कि आ, मैं दिल्ली की हूँ तो अब दिल्ली वालों के लिए तो ये गांव ही है ना, आप समझ सकते हैं। तो वहाँ पर सब इसको गांव ही कहते हैं। तो इस तरह से ये मतलब अब आप समझ सकते हैं, अब आपको जो समझना है समझ लीजिए, मुझे नहीं समझ में आ रहा कि आपको कैसे समझाऊँ। तो बस यहाँ पर इस तरह से पूरा बाज़ार सजा हुआ है और ये काफ़ी बड़ा बाज़ार है। ये पूरा तो भैया कवर भी नहीं कर पाए थे, ये सारा बस वही रास्ता है जो मिठाई की शॉप तक का आता है। और रात में हम इन्हीं रास्तों पे से गुजरते हैं, तब तो ये सारी शॉप्स वगैरह बंद होती हैं, अब खुली हुई हैं। तो मैं जो सुबह भैया से बात कर रही थी ना कि ये जो त्योहारों की या शादियों की वाइब्स होती हैं ये बहुत ही अच्छी लगते हैं। तो बस मैं आपको यही सब दिखाना चाह रही थी। तो आप लोग मुझे कमेंट करके बताना कि आप लोगों को कैसा लगा। थोड़ी सी वीडियो इधर उधर हुई है बट ठीक है, it's okay कि अब उन्होंने मेरे लिए बना दी, ये बहुत है। वो मुझसे पूछ भी रहे थे कि भाभी कैसी बनी है, तो मैंने कहा नहीं भैया बहुत अच्छी बनाई है, किसी ने हमारे लिए इतना इनिशिएटिव तो उठाया। और सबसे मेन चीज़ है कि आपको एक आइडिया हो ही रहा होगा कि बाज़ार में कितनी धूम चल रही है। तो बस यहाँ पर ये लोग मिठाई लेने जा रहे थे, मैंने सुबह आप लोगों को बताया था ना कि मिठाई का डब्बा भी आएगा, तो बस अब ये लेने जा रहे थे क्योंकि पापा को सबको देना था, बांटना था diwali का तोहफ़ा। तो बस इस तरह से मनाई जाती है हमारे यहाँ diwali. अभी तो ये दोपहर के टाइम लोग लगे हुए हैं, अभी एंड टाइम पे तो आपको पता है चाहे शादी हो चाहे त्यौहार हो, एंड टाइम का काम रह ही जाता है, चाहे पहले से कितनी भी आप शॉपिंग कर लो, लेकिन वो रहता है कि अभी ये रह गया अभी वो रह गया, तो वो हर घर में रहता है। तो बस उसी का वो जो एंड टाइम वाला है ना वही चल रहा है, पूरे बाज़ार में निकलने की भी जगह नहीं है। और ये लोग वैसे बाइक पे जाते हैं क्योंकि आप लोगों ने देखा है कि ये रास्ता लंबा है, बाइक पे जाते हैं, लेकिन मेरी वजह से कि इन लोग को शूट करना था तो ये लोग पैदल आए हैं। और भैया हमेशा मिठाई यहाँ की जो भैया की मतलब फेवरेट शॉप है और सासनी की हमारे बहुत फेमस शॉप भी है, तो वहीं से लेते हैं। ये एक गिफ्ट की शॉप है, तो काफ़ी अच्छे फ्लावर्स ये सब देख के ना तो मुझे वैसे ही इतना ज़्यादा अच्छा लग रहा था। अच्छा मैं आपको बता दूं कि आपके जीजू ने भी शूट किया है, तो मैं कोशिश करूँगी, अभी तो वो जा चुके हैं, मैं उनसे वीडियो लेना भूल गई, उन्होंने रात का नज़ारा लिया था, तो मैं देखती हूँ कि अगर वो मिल जाता है मुझे तो मैं इसमें ऐड ऑन कर दूँगी, और अगर नहीं मिलता तो फिर it's okay. तो यहाँ पर ये भैया की शॉप है जहाँ से मतलब हम लोग लेते हैं मिठाई, और ये चमचम है और मतलब सब मिक्स तरह की मिठाई है, वाइट वाली चमचम है, तो उधर गुलाब जामुन है। तो आप लोग बताइए कि आप लोग को इनमें से सबसे अच्छी कौन सी लग रही है देखने में, और खाने में तो ये सबसे ज़्यादा फ्रेश होती हैं। मैंने जब पहले मैं आपको बताऊं, जब हमारी शादी नई नई हुई थी ना, तो हमारे घर से आप लोग को पता है रिचुअल्स होते हैं, मिठाई आती है, तो हम लोग भी दिल्ली की बढ़िया से बढ़िया शॉप से मिठाई लेकर आते थे तो यहाँ के लोगों को पसंद नहीं आती थी। मम्मी हमेशा कहती थी कि मिठाई अच्छी नहीं है, मिठाई अच्छी नहीं है। मैं ये सोचती थी अपने मन में कि इतनी बढ़िया ब्रांडेड दुकान से हमारी मिठाई होती है, इन लोगों को पसंद क्यों नहीं आती, इन लोगों को पसंद क्यों नहीं आती। मैं कहती किसी से कुछ नहीं थी, लेकिन अपने मन में ही सोचती थी। लेकिन फिर जब मैंने यहाँ की मिठाई खाई ना तो वाकई में, और मिठाई तो दूर की बात है, ये देखो पीछे भी कितना सब कुछ रखा हुआ है। आ, मैं ये मानती हूँ कि जो मिठाई बनने की स्टार्टिंग होती है यानी कि मावा, वो ही यहाँ का इतना ओरिजिनल होता है। तो जब ओरिजिनल मावा होगा तो भाई साहब ओरिजिनल ही मिठाई होगी। दिल्ली में तो वो पाउडर वाले उससे बनाते हैं मावा, वो कोई ओरिजिनल मावा नहीं होता। आप लोग यहाँ का मावा देख लोगे ना, इतना बेहतरीन और इतना ज़्यादा अच्छा होता है। तो फिर जब कहते हैं ना कि फ़र्स्ट स्टेप अच्छा होगा तो फिर लास्ट स्टेप तो अच्छा होगा ही। तो इसीलिए ही यहाँ की मिठाई बहुत ज़्यादा टेस्टी और बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। तो आप लोग कहेंगे कि बहुत ज़्यादा तुम अपनी सासनी की तारीफ़ करती हो, तो भाई हाँ, हमारा सासनी है ही इतना प्यारा और इतना अच्छा, और यहाँ के लोग भी बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। अच्छा, मुझे कमेंट आया था एक कि बड़े शहरों की लाइफ से ज़्यादा अच्छी गाँव की लाइफ होती है। तो इस पर मैं आप लोगों को एक बात बताना चाहती हूँ कि जब मेरी शादी नहीं हुई थी ना, तो खैर यहाँ पर सासनी में तो हमारा कोई भी नहीं रहता। अलीगढ़ में मेरी मतलब एक सिस्टर हैं, तो उनका घर है, तो उनका घर का इनॉग्रेशन हुआ था, तो जीजू ने बुलाया था सबको, तो हम लोग सब आए थे। तो पहले ना मुझे मतलब यूपी अच्छा ही नहीं लगता था, यूपी के लोग बड़े अजीब अजीब से, यूपी की भाषा, यूपी की दुकानें, सब अजीब लगता था, रौनक नहीं लगती थी और पता नहीं क्या ही लगता था। लेकिन जब मेरा रिश्ता हुआ, खैर मैंने तो किसी से हिम्मत भी नहीं थी कुछ कहने की, और ठीक है जो मम्मी पापा ने किया, लेकिन फिर ना कहते हैं ना दिल से अगर आप किसी को अपना लेते हो तो वही सारी चीज़ें अच्छी लगती है। तो जो चीज़ें मुझे बुरी लगा करती थी ना, यहाँ के लोग, यहाँ की बातें, यहाँ की भाषा, आज आप देखिए कि मुझे कितना अच्छा लगता है, आज मैं यहाँ की कितनी तारीफ़ें करती हूँ। तो ये दिल से अपनाने वाली बात होती है कि ठीक है जो हमारे नसीब में लिखा था वो हुआ, और नसीब को कोई वो नहीं कर सकता। लेकिन बस वही वाली बात है कि जब हम उसको दिल से अपना लेते हैं तो फिर सब चीज़ें अच्छी हो जाती हैं। हमें अपना नज़रिया भी बदलना चाहिए। अब अगर मैं वही नज़रिया लेके बैठी रहती कि भाई मैं शहर की हूँ और मुझे ये सब पसंद नहीं, मुझे तो शुरू से ही पसंद नहीं है, मुझे यहाँ का बोली भाषा कुछ नहीं पसंद, तो फिर शायद फिर मैं यहाँ पर इतने अच्छे से एडजस्ट नहीं कर पाती, और हो सकता है कि फिर मैं यहाँ पर रह भी नहीं पाती। तो मेरा सब लड़कियों से यही कहना होगा कि भाई जहाँ भी किस्मत आप लोगों को ले जाए वहाँ से आप लोग दिल से अपनाइए सबको। तो यहाँ पर हमारा सामान तैयार हो गया, अब हो रही है पेमेंट। तो यहाँ पर हो गई है शाम, और ये आप लोग को दिख रहा है ये एक मिठाई है, और मैंने इस मिठाई का इतना बेहतरीन बना लिया है, और आपको देखने में ही कितनी अच्छी लग रही है, और ये खाने में गजब लग रही थी। सबसे पहली चीज़ तो हमारे यहाँ की मिठाई ही देसी घी की होती है, प्योर देसी घी की। उसके अलावा मैंने पता क्या किया, ये जैसे अब थोड़ा सा मौसम ठंडा हो गया ना, तो ये देसी घी थोड़ा सा जम जाता है, और सब लोग इसी तरह से खाते हैं, लेकिन मैं, अन्नू, हम लोग इस तरह से नहीं खाते। हम लोग क्या करते हैं, तवा गरम करते हैं, तवे पे रखते हैं कटोरी और उसके अंदर डालते हैं मिठाई और ढक के रख देते हैं थोड़ी देर के लिए।
तो आप देख सकते हैं देसी घी जो भी था सब मेल्ट हो गया और ये खाने में इतनी गजब लगती है, तो आप लोग भी एक बार ज़रूर ट्राई करना है इसे। तो यहाँ हो गया था नमाज़ का टाइम, मगरिब की नमाज़ का टाइम हो गया था, तो मैंने कहा चलो जल्दी से मैं फटाफट से नमाज़ पढ़ लेती हूँ, फिर उसके बाद हम निकलेंगे घर। लेकिन उससे पहले आयरा ने अपने पापा को फ़ोन लगा के कहा था कि मुझे पटाखे चाहिए, तो देखते हैं उसके पापा लाते हैं या नहीं, हम तो बस कह देते हैं, अब बाकी अल्लाह की मर्ज़ी। ओहो आयरा, आप तो बड़ी तैयार हो, किस खुशी में?
Diwali के लिए आज Diwali है ना इसलिए।
अच्छा, आप Diwali के लिए तैयार हुई हो, तो happy diwali तो बोल दो सबको।
हम्म। Happy Diwali
to all of you बोलो, to all of you.
to To I love you.
अच्छा, आप Diwali कैसे मना रही हो?
बहुत अच्छी।
सच्ची कैसे? आप क्या करने वाली हो Diwali पे, मुझे ये तो बता दो।
मैं फुलझड़ी खोलूंगी और फुलझड़ी छोटे छोटे होते हैं ना, और एक वो खोलूंगी।
हाँ हाँ। अच्छा, और फुलझड़ी वगैरह कौन ला के देगा आपको?
पापा।
पापा ने ला दी?
हम्म।
तो ज़रा दिखा दो सब्सक्राइबर्स को। ओहो, आयरा का तो Diwali का हो गया काम। ये कौन से पटाखे हैं? पॉपर्स।
पापा और ये फुलझड़ी।
ये, ये पॉपर्स हैं, मुझे यही पटाखे इस दुनिया में सबसे अच्छे लगते हैं, इनसे मुझे डर नहीं लगता। और फुलझड़ी, ठीक है। चलो तो आप दादी के पास चल रहे हैं, मस्ती करेंगे।
हम्म, और वही जाके खोएंगे।
हाँ, मस्ती करेंगे, धमाल करेंगे। तो बस यहाँ मम्मी के पास पहुँच गए थे और आयरा का बड़ा मन था ये फुलझड़ी जाने का, और देखो पूरी टेढ़ी हुई हुई है। और यहाँ पर पता है पीछे से बहुत धूम धड़ाका हो रहा था और यहाँ पर मम्मी आहिल को दे रही है। बस यही है कि बाजी ने पीछे से टीवी चलाया हुआ था तो वो गाने की आवाज़ आ रही थी। हालांकि मैं यही सोची थी कि मैं ओरिजिनल वॉइस रखूँ, बट फिर वो कॉपीराइट आ जाता है, तो इस वजह से अब मैं आप लोगों को खुद ही बता देती हूँ क्या करूँ। <laughs> तो यहाँ पर आहिल डर के मारे आहिल का बन गया चूहा और वो ऊपर चढ़ गया और मम्मी कह रही लिबा से आ जा, हाँ, तुम भी चला लो, लेकिन लिबा भी डर रही है, सब बच्चे डर रहे हैं। मैं भी जब छोटी थी बहुत ज़्यादा डरती थी। और ये जो, ये जो फुलझड़ी होती है ना, इसकी ये जो वो होती हैं स्पार्क्स, स्पार्कल्स जो होते हैं, ये हाथों में घुसते हैं, ऐसी बात नहीं नहीं घुसते। तो मैं भी बहुत ज़्यादा डरपोक थी। और आहिल देखो साइड में इसे देख रहा था, तो मैं यही बोल रही थी आहिल का कैसे चूहा बन गया। <laughs> अच्छा, आजकल ना छोटे बच्चों को भी पता होता है कि उनकी जान खतरे में है, वो कहाँ सेफ़ हैं, कहाँ उनको मतलब, अ, कोई ख़तरा है। और यहाँ पर ना मम्मी का फ़ोन रखा था और आहिल ने नंबर दबाया और कान पे लगा लिया। <laughs> तो ऐसी ऐसी शरारतें माशाल्लाह से करने लगा और बहुत ज़्यादा क्यूट लगता है। तो मम्मी वही बता रही थी कि देख फ़ोन में लग गया है। तो बस यहाँ पर हम गैस से ही जला रहे हैं फुलझड़ी। तो मैं आयरा से कह रही थी, वैसे मैं ही जला के दे रही थी, कभी आप ये सोचो कि मैंने आयरा को छोड़ा हुआ है, लेकिन अब आयरा का बड़ा मन था कि मम्मा एक मुझे भी जलाने दो, तो मैं सामने ही खड़ी हुई थी। तो बस अब आयरा जलाएगी और कुछ, अ, तो हमने अभी घर में ही जला ली, अब कुछ ये लोग बाहर जाके जलाएंगे क्योंकि आयरा को बाहर की भी रौनक देखनी थी। और आयरा को जो भी करना होता है उसके दादू दादी सब फूफी सब कराते हैं, चाचू। तो अभी इसको बाहर लेके जाएंगे, बाहर की भी रौनकें दिखाएंगे। और बच्चों का क्या है, बच्चे तो सब खुशी होते हैं। हम पता है, मतलब जब मैं ये आ रहे थे रास्ते में से, तो एक छोटी सी बच्ची थी, वो अपनी बड़ी बहन से गले लग के बोल रही थी आज मैं बहुत खुश हूँ। <laughs> और मुझे उसकी ये बात इतनी अच्छी लगी क्योंकि वो इतनी छोटी थी और इतनी क्यूट थी। तो बच्चों के लिए तो यही होता है ना, बच्चों को नहीं पता कुछ भी, और मुझे नहीं लगता कि हमें बच्चों को इस तरह की कोई गलत बात बतानी भी चाहिए। सब मिल बांट के कोई भी त्यौहार हो, कोई भी खुशियाँ हो, सबको आपस में मनानी चाहिए, करनी चाहिए। आप लोग मुझे बताओ कि क्या मैं सही हूँ या गलत।
अरे तुम भी तुम भी जलाओ करो। ऊपर से करना वरना बंद हो जाएगा।
एक आध एक आध चल जाओ एरी ओए चले होना एक आध कोई ये पास में खड़ी है इन्हें हटाना सके हाथ में चली जाओगे फिर।
अरे इसकी इसकी चिंगारी नहीं निकल रही पागल। अरे ऊपर से। हाँ ऐसे ही ऐसे करो ऐसे।
तो फिर क्या प्लास्टर चढ़ रहा है क्या हो रहा है? प्लास्टर चढ़ गया?
नहीं।
अच्छा। चलो कहीं से पैर फिसल गया हो या कहीं से गिर गई हो।
वो सीढ़ी पे तो हल्की सी ऐसे करके हो गई ना। सही हो गई मैं कि मैं अचानक वाली हो जाता है ऐसी हो जाती है अचानक में।
नहीं ऊँचे नीचे से।
यहाँ पर ना कुछ ऐसा हो रहा है जो मैंने अभी तक कभी भी नहीं देखा, मतलब अपनी लाइफ में नहीं देखा। अ, अ, मतलब आतिशबाजियाँ तो बहुत सारी देखी हैं, लेकिन आतिशबाजी यंत्र <laughs> नहीं देखा। तो ये एक यंत्र है। पहले तो मैं ये सोची थी कि ये मतलब ये जो बाबा हैं इनकी कोई लाठी वाठी होगी, लेकिन सारे के सारे इसमें लगे हुए हैं झुंड बना के। तो मुझे आप लोगों ने देखा हो तो मुझे ज़रूर बताना, मैंने कभी भी नहीं देखा। तो इससे ये आतिशबाजी करेंगे और किस तरह से करेंगे वो भी आप लोग ज़रूर देखना। तो ये मतलब मुझे ये भी नहीं समझ में आ रहा है कि ये आता ही मार्केट में ऐसा है या ये इनका कोई जुगाड़ है। <laughs> जैसे कि हम इंडियंस जुगाड़ में तो माहिर होते हैं ना, तो मुझे तो कुछ भी नहीं पता क्योंकि मैंने ये चीज़ें देखी नहीं। तो आप लोगों को मुझे बताना है कि ये कोई वाकई में यंत्र है कि ये कोई जुगाड़ है, और अब इसका कमाल क्या होता है वो अब आगे आप ज़रूर देखना, वो तो बहुत ही ज़्यादा बेमिसाल है।
रुक जा।
मैं पूरा मोहल्ला जब देखिए आवाज़ कितनी है हमारे।
अभी अभी तो बस जी आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए तो ढेर सारा लाइक कर देना, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कर देना। ये वीडियो सिर्फ मैंने ही नहीं, मेरे पूरे परिवार ने बड़ी मेहनत से बनाया है। सबका इसमें थोड़ा थोड़ा कंट्रीब्यूशन है, तो सबके लिए लाइक तो बनता ही है। मैं आपसे मिलूंगी इंशाल्लाह अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखना। और ये हमारे घर की तरफ जा रहे हैं, तो अल्लाह हाफिज़।